बड़े उर्ला पचेडा मार्क पर अवेद सराप के साथ अबनपूर थाना पुलिस ने दो आरोपियों, अमन दित लहरे और योग राज कोशले को ग्रिफतार कर आरोपियों से भारी मातरा में सराप जब्त की है आरोपियों सराप को जुपिटर स्कूटी गाड़ी में लेकर जा रहे थे बीएसपी युनिवरसल रेल मिल में मंगलवार की साम हाथसा हो गया यू आरेम में रेल पट्री की ढलाई के दोरान बीडी दो रोलिंग टेबल से 130 मीटर लंबी रेल पट्री छटक गई देखती हुई रेल पट्री जलेबी की तरह टेबल से बाहर निकल गई आसपास ग्रीस और आईल होने के विज़ा से आग लग गई फायर बिगेट की टीम ने किसी तरह आग को काबू किया घटना के बाद उतपादन को रूल दिया गया था रेल गई जले के कोतरा रोड थाना पुलिस ने टायर गोदाम से चोरी पौने दो लाख रूपय के टायरों की चोरी करने वाले दो आरोपियों आसीस महस और जैकी सिदार को ग्रिफतार कर आरोपियों से 49 नग विबिन कंपनियों के टायर कीमत लगबग 1,70,000 रूपय और चोरी में परीक्ट पिकप कीमत 5,50,000 रूपय जुमना 7,20,000 रूपय की मसुरुका को जब्ट कर आरोपियों को जिल बेज दिया है रायगर जिले की कोतवली थाना पुलिस ने केवड़ा बाड़ी बस्टेंड के पास इस्थित रैन बसेरा के केरे टेकर से सराप बीने के लिए पैसो की मांग कर उससे मार पिट कर रैन बसेरा के बाहर ट्रेबल्स आफिस के बाहर लगा सीसी टीवी कैमरे तोड़ने वाले आर रोपी अकास जैसवाल को पुलिस ने गरिफदार के लिया है। मकान बनाने के लिए रखे सरिया की चोरी अग्याद चोरोने कर ली थी। पांच बंडल सरिया चोरी होने से मकान मालिक को आर्थिक छती पहुंची। मामले की शिकायत पर हर्दी बजार थाना पुलिस ने मुखबीर की सूचना पर तीन आरोपियो विजेंद कुमार गोड, अजय कुमार मरकाम वा लौरिक कुमार मरकाम को गिरुफतार कर उनके पास से 32,000 रुपे किमत का सरिया जब्त किया है। पुलिस ने गराब बसंपूर में रहने वाले प्रार्थि युवक की शिकायत पर आरोपियो अजय भोई को प्रार्थि के निजी फोटो वीडियो वैरल करने की धमकी देकर उससे 50,000 रुपे वसुली करने के बौजूद, धमकी देकर मांसिक रूप से पतारित करने के आरो पुलिस ने गरुफतार कर जिल भिज दिया है। राइगर्ड की चाल थाना पुलिस ने थाना चेतर अंतरकत गराम बांधा पाली में अधेर वेक्ति द्वारा फांसी लगा कर आत्मत्या करने के मामने में गाउं के ही थाने स्वा पसाथ पटेल उर्फू कत्थू को मिर्तक की जेव से मिले सोसाइड नोट वह ब्यान की कावर्दा बोडला की और से मंडला जबलपूर की और जा रहे कार को रुपकर जाच कर कार से लगबग 26 किलो गांजे के साथ कार सवा राजिस्थान निवासी उद्या सिंग गूर्जर वर रामफूर गूर्जर को गिलुफतार किया है कावर्दा जिले की पिपरियतार छेतर के गराम चार डोंगरी में इस सिद गूर फैक्टरी में एक 16 वर्थी नाबाली लड़के की चर्खे में फसकर ददनाक मौत हो गई मृत नाबाली का नाम फगंसी है जो मद्यो पदेश से गड़ी का रहने वाला था घटना से वहां काम कर रहे मज़ूरों में अफरा तफरी मजगे थी बेमेतर जिले में चोरी के चार मामलों में नाबाली के साथ गड़ेस उर्फ दादू दिवार और नकुल दिवार को पुलिस ने ग्रिफतार कर आरोपियों से चोरी किया गया जेवराद घटना में प्रविक्त वहां को जब्त किया है चतिस गड़ उर्फ राज्ये की सीमा में नागर नार थाना पुलिस ने ग्रिफतार किया है यह तसकर उर्फ दादू के माध्यम से करीब 35 किलो गांजे को चतिस गड़ के रास्ते तसकरी कर रहे थे लेकिन सरहत पर ही पुलिस ने ग्रिफतार कर लिया इनके पास ये बरामत के गांजे की किमत लगब तीन लाग पचास अजार रुपया बताई जा रही है नकसल प्रवाईद बस्तर संभाग में जन प्रतिनीद्यों की हत्या का सिलसला थम नहीं रहा बीदे पांस दिनों में नकसलियों ने तीन जन प्रतनीदियों की हत्या कर दी ताजा मामला दंतेवड़ा जिलेब में सामने आया है जहां नकसलियों ने बारसु ठाना छेतर के हित मोटा गाउं के पूरु सर्पन रामदर अलमी की हत्या कर दी नकसलियों की पूर बस्तर डिविजन कमिटी ने इस हत्या की जवाबदारी लिए है नकसल उलमलों न भ्यान के तह सुक्मा पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है एक लाग काई नामी नकसली पॉलम पली जन मिलिसिया कमांडर मरकाम कोसा नकसली सयोगी मरकम देवा और माडवी जोगा को सुरक्षाबल की सहीथ टीम ने गिरिफतार किया है नकसलियों के पास से भारी मातरा में विस्वोटक सामागरी भी बरामत की गई है काईकर जिले में नकसलीयों के साथ हुई मुटभेड के बाद जवानों ने तीन नाबालीकों को नकसलीयों के चंगुल से चुड़वाया है इन में एक लड़की भी सामिल है इन तीनों को नकसलीयों ने बंदग मना कर अपने साथ रखा हुआ था इनसे खाना बनाने समान उठाओने जैसा काम कराया करते थे जानके जिले की बिर्धा थाना पुर्जेत मुगबिर की सुचना पर नाके बंदी कर बमनी डी की ओर से ग्राम ताल देवर्य की और आ रहे ही एक सेफेद रिंखे एमपी पासिंग कार को रोकर उसमें सवार एक नाबालिक सहीत संजू नौरंग उर्फ जगननात और कम्रेस कुमार पटेल को गांजे के साथ गिर्फतार किया है आरूपियों से चार केलू गांजा एक टाटा टीयोर कार और दो नंग मुबाइल भी जब्त किया गया है जानग्री जिले के मुलमला फाना छेतर में किराना दुकान में 12 साल का बालक ने 100 रुपे देकर 25 रुपे का नमकिन खरदा जिसके बाद दुकान संचाला के बच्चे को 75 रुपे वापस भी रोटाए लेकिन कुछ देर बाद बच्चे के चाचा संत यादाओ अपने साथी के साथ मोचा और एक रुपे चिल्धर कम देने की बात को लेकर जगडा और मार्पिट कर दी शिकायत के बाद पुलिस ने आठ आरोपियों को गरिफतार के लिया है